अब वक्त हो चला है अपने खास विशेपर चर्चा करने का आज हम शशेजी से जानेंगे कि नवरात्र में कैसे करें आप पूजा, क्या होता है नवरात्र का महत्वर दर्शकों कल नवरात्र प्राणूम होनी जा रही है और ये शक्ती भरने का समय है आज हम आपको थोड़ा प्रैक्टिकल तरीके से चीजों को बताते हैं जैसे आप एक एक एक्जामपिल लेजे कि ATM में जाते हैं रेगुलर पैसा निकल ला होता है, लोग निकालते रहते हैं लेकिन बैंक की ओर से एक निश्चित समय पर उसको फिल किया जाता है जिस समय भरा जाता है उस समय शटर डाउन हो जाता है कोई व्यक्ति उससे पैसा नहीं निकाल सकता है बिल्कुल ठीक इसी तरीके से यह जो नवरात है यह अपने अंदर फिलिंग का टाइम है यानि शक्ति को भरना है इन दिनों कोई भी ऐसा कार बिल्कुल नहीं करना चाहिए जिससे एनर्जी लॉस हो क्योंकि यह समय शक्ति क को एकत्र करने का है साथ्चित भाव रखने का है और अपने भीतर कोई भी नकारात्मकता है उसको दूर करने का है लेकिन सबसे बड़ी चीज है कि फिजिकली रूप से हम लोग स्वस्त रहें असली धन यही है और शारिरिक शक्ति अगर अच्छी है तो मानसिक शक्ति भी अच्छी होती है क्योंकि स्वस्थ सरीर में ही स्वस्थ मस्तिश्क निवास करता है आज हम लोग बात करते हैं दुर्गा सबस्थी ग्रंद की और इसमें एक कवच है कवच यानि जो आपको सुरक्षा देता है और सुरक्षा से जुड़े हुए विश्यों पर यह आधारित है दुर्गा सबस्थी में इसमें भगवती की क्रपा तो है ही साथ ही इसमें बहुत गूर रह से और सभी के घरों में होगा जो भी हम लोग नवरात्र में पूजन करते हैं इसी का पाठ होता है हवन करते हैं इसी का पाठ होता है कर्म भक्ति और ज्ञान की त्रिविद मंदाक अगर आप कर रहे हैं तो मनोवांचित फल प्राप्त होगा आपको कोई वस्तु चाहिए वो मिलेगा निश्काम अगर कर रहे हैं तो दुरलब मोक्ष भी प्राप्त कर रहे हैं मां की करपा आपको भौतिक अध्यात्मिक दोनों रूप से होती दर्शो को आज आपको वहां दर्शो को मारकंडे रिशी ने ब्रह्मा जी से पूछा कि पिता मा मुझे ऐसा कोई साधन बताइए जिससे संसार के मनुष्यों की रक्षा हो सके तब ब्रह्मा जी ने कहा कि देवी का जो कवच है वो संतुन प्राणियों पर उपकार करने वाला हैं उनकी रक्षा कर आने वाला देवी की नौ मूर्तियां यानि नौ दुर्गा जिसको कहते हैं नौ देवियां इनके अलग-अलग नाम है दुर्गा सबस्थी में है और यह जो नौ नाम है यह कुछ इस प्रकार है वो है प्रथम शैल पुत्रिच्चा दुतिय ब्रह्मचारणी तिरतिय चंद्र घंटेती कूष्मांडेती चतुर्तकम पंचमम इसकंद मातेती सस्टम कात्याईनी चा सब्तम कालरात्री महागवरीत चास्टमम और नौमम सिद्ध्यात्री चा नौ दुरगा प्रकीर्तता यानि पहली शैल पुत्रिदेवी है दूसरी ब्रह्मचारणी है तीसरी कूष्मांडा है पंचम इसकंद माता है छटी कात्याईनी है सात्वी कालरात्री आठवी महागवरी है और नौमी सिद्ध्यदात्री ये जो देवियां है इनके अलावा भी बहुत से देवियां है जो हमनों के शरीर के एक एक पार्ट पर अपना कवच है उनकी रक्षा करत हैं सब तो नहीं ले रहे हैं आप दुर्गा सबस्थी का कवच का पाठ करिए यानि अगर आपको कोई फिजिकली दिक्कत कोई शारीरिक रूप से कोई दिक्कत है और यहां तक कि जिल्लों की शनी की साड़े साती चल लई है एक्सिडेंट हो रहे हैं उनको दुर्गा सबस और मा भगवती हर तरफ से प्रोटेक्ट करती है दिशाओं में भी उनका प्रोटेक्शन है और पूर दिशा में एंद्री देवी रक्षा करती हैं अगनी कोण में अगनी शक्ति देवी हैं दक्षिड दिशा में वाराही करती हैं नेरत्व कोण में खड़क दारनी करती हैं और पश्चिम दिशा में वारुणी करती है और वायव यानि पश्चिम और उत्तर के मद्रगवाहिनी देवी करती है और उत्तर दिशा में कौमारी और इशान कोण में शूल धरनी करती है और ब्रामनी देवी उपर से रक्षा करती है और वैश्नेवी देवी नीचे से रक्षा करती है और शवपर चलने वाली चामुंडा देवी जो है वो सभी दिसाओं से दसो दिसाओं से वो रक्षा करती है जया देवी आगे से विजया पीछे से रक्षा करेंगे वाम भाग से अजिता और दक्षन भाग से अपारा जिता तो ये कवच की जो महिमा है वो बहुत अद्वूत है इसको सबको पढ़ना चाहिए नौरात्र में तो अवश्य पढ़ना चाहिए और रेगुलरी पढ़ते हैं इसके लावा जो शरीर के अंग है हम तो मुख मुख ल इर्ष के उमादेवी शे य्श शुनी यहीं जो है वह inhal की रक्षा तरती यानि ये बहुत चोटी चोटे पार्द की रक्षा अलग अलग देवियां कर रही हैं बहुके मद्द इस्थान की तृनेत्ता जेवी कर रही हैं लुए कानों की द्वार्वाश्नी बेवी रक्षा की रक्षा चंडिका देवी करती है और महा माया तालू की जबान के ऊपर वाले हिस्से की रक्षा कर रही है दोनों भुजाओं की जो रक्षा है वो वज्यधार नहीं करती है और शोक विनाशनी मन की करती है शोक विनाशनी देवी की उपासना करने से मन आपका मजबूत रहत मन भटकता नहीं और हिर्दय अगर आपको कोई हाड की प्रॉबलम है या हिर्दय सम्मंदित कोई दिक्कत है तो ललिता देवी का ध्यान करना चाहिए शूल दाड़नी पेट की रक्षा करती है विंद वासनी देवी जो हैं वो गुटने की रक्षा करती है तुचा की रक्षा इसकिन की रक्षा वागिश्वरी देवी करती है पार्वती देवी रक्त की मज्जा की वसा की मांस की हड़ी की रक्षा करती है और धर्मधानी देवी बुद्धी की रक्षा करती है तो दर्शकों आपने देखा कि कैसे देवियां छोटे छोटे पार्ट इसमें तो बहुत सबस्ति कुस्तक में जो कवच है उसको अवश्य पढ़िए ताकि आपका प्रोटेक्शन हो चाहे शरीर स्वस्त रहे